Hello and namaste. This is Samachar Pulse. Welcome to all. Today we have lots of statics news, so let's begin. ये जो न्यूज़ है रिलेटेड है गेम एंड स्पोर्ट्स से, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए डिटेल से डिस्कस करते हैं किनको क्या अवार्ड मिला है। देखिए, आज हमारी जो महामहिम राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी हैं, इन्होंने राष्ट्रपति भवन में national sports game and sports का जो बड़ा बड़ा अवार्ड है, आई मीन टू से जो बिगेस्ट अवार्ड है इंडियाज़ लेवल पे, ये सारे अवार्ड्स प्रदान किए गए हैं। किनको कौन सा अवार्ड मिला है डिटेल से जानते हैं बैकग्राउंड के साथ। तो सबसे पहले है अर्जुन अवार्ड। अर्जुन अवार्ड मिला है फेमस क्रिकेटर मोहम्मद शमी। हाँ जी हाँ, शमी काफ़ी न्यूज़ में रहे, उनका गांव न्यूज़ में रहा, लाइक, अ, बहुत सारी चीज़ें शमी से रिलेटेड न्यूज़ में रही। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ें जितनी भी न्यूज़ आर्टिकल्स पेपर्स में पब्लिश हुई हैं, अभी रिसेंट दोपहर में ये अवार्ड मिला है, तो सब जगह शमी को ही कवर किया गया। ये that was surprising for me because others players were also there. सबका परफॉर्मेंस बहुत ही हाई था, बट हर जगह you know coverage <laughs> Shami जी को मिला है। तो चलिए हम लोग देखते हैं नेक्स्ट जो प्लेयर्स हैं जिनको अवार्ड मिला है चेस गेम से संबंधित हैं, आर वैशाली एंड जो आर्चर्स हैं ओजस प्रवीण देवतले एंड अदिति गोपीचंद स्वामी जी को मिला है। अ, अगर हम बात करें गोल्फर्स दीक्षा दागार को मिला है अर्जुन अवार्ड। कबड्डी के जो प्लेयर है पवन कुमार एंड रितु नेगी, इनको मिला है अर्जुन अवार्ड कबड्डी में। हॉकी प्लेयर्स कृष्णा बहादुर पाठक और पी सुशीला चानू को मिला है। खो खो में मिला है नसरीन को। और उसके बाद स्क्वाश प्लेयर जो है Harinder Pal Singh, uh, Sandhu, table tennis player Ahil, uh, it's Ayhika Mukherjee और जो रेसलर हैं सुनी, सुनील कुमार एंड, अ, जो, अ, वुशु प्लेयर है that is a wushu game, uh, इन, अ, इसमें मिला है एन रोसीबीना देवी जी को Arjun award. Lawn ball players में पिंकी जी को, फिर जो शूटर्स हैं ऐश्वर्या प्रताप सिंह एंड ईशा सिंह को मिला है। ब्लाइंड क्रिकेटर एलोरी अजय कुमार रेड्डी को मिला है। पारा आर्चर्स में Sheetal Devi and para canoeing players में जो प्राची यादव हैं और अदर्स जो हैं इनको अर्जुन अवार्ड मिला है। द्रोणाचार्य अवार्ड में जो रेसलर्स एंड जो, अ, coaching, uh, sorry wrestler coach Lalit Kumar and chess के जो कोच हैं आर बी रमेश, पारा एथलीट्स के जो कोच हैं महावीर प्रसाद सैनी और हॉकी कोच शिवेंद्र सिंह एंड अदर्स को मिला है। ध्यानचंद अवार्ड जो कि लाइफ टाइम अचीवमेंट्स अवार्ड होता है गेम एंड स्पोर्ट्स की दुनिया में, भारतीय स्तर पे उसमें मिला है बैडमिंटन में मंजूषा कनवार को, हॉकी में मिला है विनीत कुमार शर्मा को और कबड्डी में मिला है कविता सेल्वराज को। अब थोड़ा बैकग्राउंड से हिस्ट्री जान लेते हैं सभी अवार्ड्स का। देखिए जो अर्जुन अवार्ड है वो भारत में गेम के स्तर पे, राष्ट्रीय गेम स्तर पे द्वितीय नंबर का हाईएस्ट पुरस्कार है। इस पुरस्कार विजेता को ब्रॉन्ज का एक स्टैचू मिलता है जो अर्जुना अवार्ड, जो अर्जुन का अर्जुन का स्टैचू होता है एक तरह से कहा जाए। अब ये जो कैरेक्टर अर्जुन है ये संस्कृत इपिक्स महाभारत से लिया गया है, जिसमें गेम एंड स्पोर्ट्स के प्रति जो डेडिकेशंस है उसको दर्शाता हुआ ये स्टैचू है। पंद्रह लाख रुपए का अवार्ड मिलता है। 1961 में ये फर्स्ट टाइम कंस्टिट्यूट किया गया था। और हम यहाँ पे देखेंगे कि पहले यानी कि अर्जुन अवार्ड जो है मेजर ध्यानचंद अवार्ड से पहले फर्स्ट भारतीय स्तर पे, राष्ट्रीय स्तर पे गेम एंड स्पोर्ट्स की दुनिया में पहले स्तर का अवार्ड होता था। नाउ ये सेकंड हाईएस्ट अवार्ड है। कौन सी मिनिस्ट्री देती है ये हमें याद रखना है। जो हमारे ministry of youth affairs and sports है, ये मिनिस्ट्री इस अवार्ड को देती है। उसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे ये अवार्ड के लिए एक प्रोसेस होता है जिसमें नॉमिनेशन की प्रक्रिया होती है। हर सेक्टर से जितने भी हमारे राष्ट्रीय स्तर के एजेंसीज़ हैं, जिसमें नेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन, फिर हमारी जो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन है, फिर जो साई है स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया, इन सभी के द्वारा इन सभी के द्वारा इवन जो स्टेट स्तर की जो हमारे स्पोर्ट्स प्रमोशन एंड कंट्रोल के लिए जो बोर्ड्स होती हैं स्टेट गवर्नमेंट के अंदर, यूनियन टेरिटरीज़ के अंदर, उनके भी सदस्यों के द्वारा अलग-अलग क्षेत्र से अलग-अलग प्लेयर का नाम रिकमेंडेशन किया जाता है मिनिस्ट्री के पास। फिर मिनिस्ट्री की कमेटी होती है जो उन सभी प्लेयर का बैकग्राउंड एंटी डोपिंग टेस्ट के साथ, you know anti doping test is very important thing, और उनका चार साल का बैकग्राउंड देखा जाता है, उनका परफॉर्मेंस देखा जाता है, बैकग्राउंड इन द सेंस की परफॉर्मेंस देखा जाता है, कैसा परफॉर्मेंस रहा है, उसके आधार पे ये अवार्ड के लिए वो नामित होते हैं और राष्ट्रपति भवन में उनको पुरस्कार दिया जाता है, जिसमें पंद्रह लाख रुपए मैं बता चुकी हूँ आपको। साथ ही साथ जो उनका सेरेमोनियल ड्रेस होता है, क्योंकि उनका जो ड्रेस उस दिन जो अवार्ड लेने जाते हैं, जो कपड़े पहन के वो जाते हैं, वो भी उस अवार्ड का ही पार्ट होता है। सर्टिफिकेट मिलता है जिसमें अर्जुना अवार्ड सर्टिफिकेट जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए थोड़ा सा और हम लोग जानें कि 1977 में इंडिजिनस गेम को को इस अर्जुन अवार्ड में इंक्लूड किया गया था। जैसे कि इंटरनेशनल लेवल पे बहुत सारे वेल रिकॉग्नाइज्ड गेम्स होते हैं, लाइक क्रिकेट, ये कोई मतलब भारत का गेम नहीं है, लेकिन ऐसे बहुत सारे गेम हमारे देश के अंदर है जो बिल्कुल एकदम से इंडिजिनस हैं, मतलब आ, हमारा खुद का एक सेल्फ ऐतिहासिक गेम है जिसको हम कह सकते हैं, तो उन सभी गेम को भी उसमें स्थान दिया गया। और इसके बाद हम देखेंगे कि जो हैंडीकैप्ड है, जो फिज़िकली हैंडीकैप्ड है, उनके भी गेम का एक अलग से प्रयोजन करके उसको भी इस गेम में स्थान दिया, इस अवार्ड के तहत उस नामित किया गया। और 92 से हम देख रहे हैं कि ध्यानचंद अवार्ड एक अलग से स्थापित किया गया बाद में। और इस गेम में कौन-कौन से, इस अवार्ड के लिए कौन-कौन से गेम आते हैं वो हम एक बार देख लेते हैं। पहले जो आते थे, बाद में तो मैं बता रही हूँ आपको कि अभी तो बहुत सारे गेम्स में ये अवार्ड मिलता है, लेकिन स्पेसिफिकली पहले जो अवार्ड मिलता था वो ओलंपिक्स गेम में, एशियन गेम्स में, कॉमनवेल्थ गेम्स में, वर्ल्ड कप में, ठीक है, ये क्रिकेट में, यही सब होता था। अभी अलग से कैटेगरीज हैं इंडिजिनस गेम्स का भी और फिजिकल चैलेंज जो पर्सन है उनके लिए भी अलग से ये अवार्ड दिया जाता है। ना हम बात करते हैं मेजर ध्यानचंद जो अवार्ड है। देखिए पहले जो मेजर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड है, पहले जो नाम हुआ करता था जब ये अवार्ड स्टार्ट किया गया था 1992 में, उस समय इसका नाम होता था राजीव गांधी खेल रत्न, है ना। और बाद में 2021 में मोदी जी ने इनका नाम रीनेम करके मेजर ध्यानचंद अवार्ड किया है। और इसमें हम देखेंगे कि इस 25 लाख रुपए की धनराशि दी जाती है। और सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि ये जो अवार्ड है ध्यानचंद, आपको पता है ध्यानचंद भारत के सबसे मतलब अभी तक के वैसे प्लेयर रहे हैं जब सुविधाएँ नहीं थी हमारे पास, हम आज़ाद नहीं थे, उस टाइम से इन्होंने खेल की दुनिया में भारत को बहुत ही अव्वल रखा है। स्पेसिफिकली हॉकी की दुनिया में, हॉकी का इतिहास देखेंगे तो भारत आपको बहुत ही ज़्यादा ब्राइट स्पॉट्स पे दिखाई देगा। Now situation is different but earlier it was. और इसी को रिकॉग्नाइज़ करते हुए रीनेम किया गया था। और हम यहाँ पे देखेंगे कि जो 92 में ये अवार्ड मिला था, जब नाम राजीव गांधी खेल रत्न था, तो उस टाइम पे जो अवार्ड मिला था वो थे आपके विश्वनाथ आनंद। तो फर्स्ट अवार्ड ही याद रखना है आपको। और ये वर्ल्ड लेवल पे ग्रैंड मास्टर, मतलब इनको बहुत सारे अवार्ड मिल चुके हैं, वर्ल्ड चेस चैम्पियन है ये। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ याद रखना है आपको, पंकज अडवाणी एकमात्र ऐसे स्पोर्ट्स पर्सन हैं जिन्होंने ये अवार्ड दो अलग-अलग गेम में जीता है, जिसमें एक आपका है, आपका एक तो बिलियर्ड्स जो गेम हो गया उसमें, और जो स्नूकर है उसके अंदर भी ये अवार्ड पंकज अडवाणी को मिला है। तो दो अलग गेम में इनको मिला है। एंड इसके लिए भी वही प्रोसेस है, एंटी वही आपकी एंटी डोपिंग एजेंसीज के द्वारा टेस्ट होता है। उसके बाद फिर अगर वही प्लेयर्स वर्ल्ड लेवल पे किसी गेम के लिए नॉमिनेट होते हैं तो वर्ल्ड लेवल की जो एंटी डोपिंग टेस्ट की एजेंसी है उनको ये रिपोर्ट्स दिया जाता है। तो काफ़ी ज़्यादा मतलब प्रोसेस से गुजरना पड़ता है और इसमें बहुत हाई लेवल की जो मेंबर्स होते हैं कमेटी के, जो चेक करते हैं, डोपिंग टेस्ट करते हैं, उसमें जॉइंट सेक्रेटरी लेवल के, डेप्यूटी सेक्रेटरी लेवल के जो स्पोर्ट्स एंड गेम मंत्रालय के होते हैं, डायरेक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं। तो ये हो गया। अच्छा, एक और चीज़ है, ये सर्टिफाइड करते हैं, लेकिन जो सर्टिफिकेशन देने का काम होता है वो साई के द्वारा होता है, और अदर जो राष्ट्रीय स्तर की जो एजेंसियां हैं वो ये रिपोर्ट, ये जो सर्टिफिकेट होता है दे देती है। जैसे कि मान लीजिए साई है, तो साई ने आपको, आप प्लेयर है, साई ने आपको एक सर्टिफिकेट दे दिया है कि हाँ आपने एंटी डोपिंग यानी किसी भी तरह का ड्रग का प्रयोग करके आप अपनी बॉडी बिल्डिंग या परफॉर्मेंस को नहीं बेस्ट किए हैं, ये नेचुरल है। ये सर्टिफिकेट देने के बाद ये टीम फिर इसको वेरीफाई करती है, राइट। तो इसमें बहुत भूमिका जो है अलग-अलग लेवल पे देखने को मिलेगी। द्रोणाचार्य अवार्ड आपको पता है महाभारत एपिक में ही गुरु द्रोण का नाम आता है, तो द्रोणाचार्य अवार्ड वहीं से लिया गया है। जो गेम एंड स्पोर्ट्स में जो कोच होते हैं उनको ये सम्मान करता है। पंद्रह लाख रुपए का अवार्ड होता है और फर्स्ट टाइम उन्नीस सौ पचासी में ये अवार्ड भारत सरकार के द्वारा रिकॉग्नाइज़ किया गया था। इसे भी हमारी जो यूथ मिनिस्ट्री है वही देती है। और इसमें जो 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 कोच होते हैं उनके लगातार बीस साल का जो परफॉर्मेंस होता है वो होना अनिवार्य है, और पिछले चार साल में उनका किस तरह का परफॉर्मेंस रहा है उसको देख करके फिर ये अलग कमेटी के द्वारा इनके नाम की जो है नाम इनको नॉमिनेट किया जाता है और फिर मिनिस्ट्री इनको रिकॉग्नाइज़ करती है। तो ये हो गया। इसके तहत भी वही पंद्रह लाख रुपए का अवार्ड, फिर गुरु द्रोण का जो अवार्ड है, ब्रॉन्ज जो स्टैचू है वो रहता है एंड सर्टिफिकेट इंक्लूडेड रहता है। तो ये हो गया पूरा जो आज का गेम एंड स्पोर्ट्स से संबंधित न्यूज़ था with facts and statistics background के साथ। So thank you, thanks for watching.